HELLO STUDENTS, कक्षा 10 के U.P Board 2024 में 70 नंबर लेके आना चाहते हो सामाजिक विज्ञान में, तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इसमें 70 नंबर के पेपर में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पूरे किताब से, जैसे इतिहास हो गया, भूगोल हो गया और ये अर्थशास्त्र, नागरिक शास्त्र, सामाजिक विज्ञान में 40 नंबर क्वेश्चन आता है, इसे भी ये इतिहास भूगोल से, ठीक है, और 30 नंबर का आता है नागरिक शास्त्र, इतिहास, अर्थशास्त्र से, पूरा 70 नंबर पेपर होता है, ठीक। 70 नंबर में पूरा किस तरीके से लेके आने और 10 नंबर का मैं भी बताने वाला हूँ, ठीक है। इसके लिए पूरी वीडियो लास्ट तक जरूर देखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूँ सॉल्यूशन के साथ, और किस तरीके से क्वेश्चन को बना करने, कितने पेज में करने, सारे क्वेश्चन बताने वाला हूँ, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहना। पूरी किताब से क्वेश्चन बताने वाला हूँ, समझ लो कि ये फिर रामबाण ये क्वेश्चन होने वाला है, अगर ये पढ़ ले तो पूरे 70 नंबर आराम से लेके आ सकते हो। कुछ नहीं होता सामाजिक विज्ञान में, बहुत ही हलवा पेपर आता है। बताता हूँ कौन कौन से क्वेश्चन आते हैं, किस किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आने वाले, बता रहा है किस तरीके। ये देखो पहला क्वेश्चन यहाँ पर ही है, ये सही भूगोल के पहले क्वेश्चन है, ठीक है। भूगोल में 20 नंबर का क्वेश्चन आता है, देख लो कहाँ से आता है। सामाजिक विज्ञान भूगोल क्वेश्चन है ये, जो कि यहाँ पे लिख कर रखा हुआ हूँ। ये, ये पहला क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होता है, देखो, ठीक है ना। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, बिल्कुल लास्ट तक जरूर देखना। ये क्वेश्चन ये है कि लिख कर बिल्कुल रख लेना, ठीक है। इसी को याद करना, इसी को पढ़ना, और इसी पेपर आपकी बोर्ड एग्जाम में आने वाले 2024 में। तो ये पहला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मृदा अपरदन क्या होता है, ठीक है। मृदा अपरदन क्या है, संक्षिप्त में वर्णन करना है। इसको देखो लॉन्ग में भी आ सकता है, 4 नंबर में और 6 नंबर में दोनों आ सकता है। इसको किस तरीके से करते हो देखो आप, इस सभी का क्वेश्चन देखो सोल्यूशन मैं बताने वाला हूँ। देखो यहाँ पर ये है, जैसे कि मृदा अपरदन आगे, मृदा अपरदन होता क्या है, पहले यहाँ पर डालोगे, देखो क्वेश्चन नंबर ये डाल दोगे। अब मृदा अपरदन क्या, भूमि के ऊपरी परत के हट जाने को मृदा अपरदन कहते हैं, ठीक है। इसको अपने लैंग्वेज लिखोगे, पर देखो ये लिखने तरीका ना, इसमें देखो 4 नंबर क्वेश्चन है ये, तो इसमें देखो 3 नंबर आपको मिलेंगे। क्यों 3 नंबर मिलेंगे बताता हूँ किस तरीके से। देखो इसमें मृदा अपरदन लिखने का देखो तरीका क्या होता है कि हेडिंग बाय हेडिंग लिखना है। देखो सामाजिक में क्वेश्चन लिखने का तरीका ये होता है, हेडिंग बाय हेडिंग, जैसे कि ये हो गया, यहाँ पर ये लिखा हुआ है, देख लो ना, यहाँ पर फ्रांस की क्रांति क्या होती है, देखो हेडिंग बाय हेडिंग लिखा है ना, यहाँ पर हेडिंग डाल के ये अयोग्य शासन, ये कि आम जनता का दायित्व है, ये हेडिंग बाय हेडिंग लिखो तो पूरे नंबर मिलेंगे, और राइटिंग साफ सुथरी होना चाहिए। तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो पहला क्वेश्चन हो गया मृदा अपरदन क्या है, संक्षिप्त में वर्णन करना है। इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लेने को सोल्यूशन आपके क्वेश्चन बैंक ही मिल जाएगा, ठीक है। इसका क्वेश्चन वहाँ से भी याद कर सकते हो, आप क्वेश्चन को बना के भी लिख सकते हो, बताता हूँ किस तरीके से बना के लिख सकते हो। और दूसरा क्वेश्चन ये है, देखिए देख लो, जैव तथा अजैव संसाधन क्या होते हैं तथा उदाहरण देना है, ठीक है। इसका बताना है जैव संसाधन क्या होता है और अजैव संसाधन क्या होते हैं, इसका उदाहरण दे देना है, तो आपके यहाँ से पूरे नंबर मिल जाएंगे। 4 नंबर का हो तो देखो 2 पेज लिखना है, ठीक है। अगर 6 नंबर क्वेश्चन आ गया 3 पेज लिखना आराम से, तो ही आपको 6 नंबर मिलेंगे। अब देखो तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि काली मृदा कहाँ पाई जाती है, ठीक है। काली मृदा कहाँ पाई जाती है, गुजरात में पाई जाती है। और कह रहा है और इसमें कौन सी फसल उगाई जाती है, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर साल ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए अच्छे से इसको पढ़ लेना। अब देखो चौथा क्वेश्चन यहाँ पर है कि भारतीय कृषि की कोई 3 विशेषताएं बतानी है। यहाँ 3 विशेषताएं बता दोगे पूरा नंबर आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे 3 विशेषताएं आपको याद करनी पड़ेगी और ये क्वेश्चन बैंक से भी तब इसका सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगर कहोगे तो मैं इसके अलग से एक वीडियो बना दूंगा सॉल्यूशन के, बिल्कुल, ठीक है ना। तो इसलिए देखो यहाँ पे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको अच्छे से टिक करके रख लो। ये क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में पढ़ने हैं, ज़्यादा नहीं पढ़ने, बस ये पढ़ लोगे तो आपके बोर्ड एग्जाम 70 नंबर आराम से आ सकते हैं। और पांचवा क्वेश्चन देखो कौन सा है, भारत में पाई जाने वाली फसलों के नाम बताना है, ठीक है, उसका उल्लेख करना है। जैसे खरीफ की फसल हो गई, जायद की फसल हो गई, ये सब फसलों को नाम बताओगे, उसको उल्लेख करना है, उसे कब कौन सी ग्रीष्म ऋतु में बोई जाती है, कब काटी जाती है। और छठा क्वेश्चन देख लो कौन सा है, भारतीय कृषि की कोई तीन समस्या बतानी है, इसमें कौन सी समस्या उत्पन्न होती है भारतीय कृषि करने में। अब यहाँ देखो सातवां क्वेश्चन यहाँ पे है, नवीकरणीय तथा अनवीकरणीय संसाधनों का संसाधनों का अंतर बताना है कि नवीकरणीय क्या होता है, अनवीकरणीय क्या होता है। तो फिर जैसे देख सकते हो ये नवीकरणीय और नवीकरणीय के यहाँ पे ये लिखा हुआ है, अंतर लिखा हुआ है, यहाँ क्वेश्चन नंबर डालोगे, यहाँ से स्टार्ट करोगे। देखो हेडिंग में हेडिंग ऐसे लिखो तो पूरे नंबर मिलेंगे। देखो इसका उदाहरण भी दे दो पूरे नंबर लेंगे। वे संसाधन जिन्हें भौतिक, रासायनिक या यांत्रिक प्रतिक्रियाओं द्वारा नवीकृत या पुनः उत्पन्न किया जा सकता है, उन्हें नवीकरणीय योग्य अथवा पुनः काम योग्य बनाया जा सकता है, इसे नवीकरणीय। जो दोबारा बना सकते हो अपनी यांत्रिक ऊर्जा द्वारा तो उसे कहते हैं नवीकरणीय। जो अनवीकरणीय वो ये होता है जो दोबारा बनाया नहीं जा सकता, एक बार यूज़ करो खत्म हो जाए। जैसे कोयला हो गया, पेट्रोल हो गया, ये एग्जाम्पल यहाँ पे दे दोगे तो पूरे नंबर आपके मिल जाएंगे। यहाँ से एग्जाम में चेक करेंगे पूरे चार में चार पूरे को नंबर मिल जाएंगे। ऐसे अच्छे राइटिंग में और हेडिंग में हेडिंग लिखोगे तो, तो फिर यही तरीका होता है सामाजिक विज्ञान में क्वेश्चन को आंसर लिखने का। अब देख लो कौन सा कौन सा है। अब आठवां क्वेश्चन यहाँ पर है कि ऊर्जा के परंपरागत स्रोत किसे कहते हैं, ये लिखना है, इसका आंसर लिखना है ऊर्जा के परंपरागत स्रोत। और नवा क्वेश्चन है कि धात्विक खनिज किसे कहते हैं, जिसमें धातु पाया जाता है उसे धात्विक खनिज कहते हैं। इसको अच्छे से लिखना पड़ेगा, लिख दोगे पूरा नंबर मिल जाएंगे। इसको अच्छे से याद कर लेना, याद देखो याद करने की जरूरत नहीं है, देखो धात्विक खनिज आपको पता ही है किस तरीके से लिखना है, आपको सब इसके बारे में बना बना लिख दो, नंबर पूरे मिल जाएंगे। देखो एग्जाम राइटिंग देखता है और अच्छे एक दो ऊपर की हेडिंग देखता है, आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। अब दसवां क्वेश्चन है कि हमें खनिजों के संरक्षण संक्षारण क्यों आवश्यकता है। मतलब संक्षारण मतलब ये होता है, संरक्षण मतलब कि बचाना, उसको उसको बचाना क्यों आवश्यक है खनिजों को, कि लाइफ टाइम में फ्यूचर में यूज़ करने के लिए, इस पर बना के लिख सकते हो इसको ऊपर भी। और इसे लेकर भू संसाधन से क्या तात्पर्य है, मतलब भू मतलब तो भूमि संसाधन से क्या तात्पर्य है, इस पर आंसर लिखना पड़ेगा। कम से कम दो से तीन पेज लिखना अगर लॉन्ग में आया तो, ठीक है ना। अब देखो ये हो गया भूगोल का। अब करते हैं इतिहास का, ठीक है ना। इतिहास में बीस नंबर क्वेश्चन पूछा जाता है, तो यहाँ पर देखो इतिहास का क्वेश्चन ये लिखा हुआ है, जैसे लिखा है यहाँ पर फ्रांस की क्रांति कब और कैसे हुई थी, यहाँ पर इसका आंसर देना है कब और कैसे हुई थी, किसने कराया था, किस तरीके, इस पर पूरा डिटेल में लिख दोगे तो आपके पूरे नंबर यहाँ से मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखो ये लिखा हुआ है फ्रांस की क्रांति सत्रह सौ नवासी ईस्वी में फ्रांस की एक क्रांति हुई जिसके द्वारा वहाँ पर लुई वंश के, देखो लुई वंश का शासक चलता था जो कि बहुत ही बेकार शासक था उसका। और यहाँ पर इसके हेडिंग में हेडिंग लिखो अयोग्य शासन और दूसरा लिखोगे आम जनता का दायित्व, इसके बारे में पूरा लिख दोगे पूरे नंबर यहाँ से मिल जाएंगे। अब देखो दूसरा क्वेश्चन ये है कि जर्मनी का एकीकरण कब और कैसे हुआ था। देखो ये क्वेश्चन ही पूछ सकता है या फिर ये पूछ सकता है इटली का एकीकरण और इसके कब हुआ कैसे हुआ था, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है जर्मनी का और इटली का, इसलिए एकीकरण इसके इन दोनों को अच्छे से याद कर लेना। अब देखो ये क्वेश्चन आता है कि उदारवादी क्या होता है, ये पूछ सकता है या फिर नारीवादी, अथवा में दे सकता है नारीवादी क्या होता है या फिर उदारवादी क्या होता है, इसके बारे में अच्छे से पढ़ना पड़ेगा आपको। और देखो चौथा क्वेश्चन यहाँ पर है कि खिलाफत आंदोलन क्यों शुरू हुआ था, ये किसने के द्वारा शुरू किया था, किसके द्वारा शुरू किया था, ठीक है ना, किसने पूछा है किसने शुरू किया था और खिलाफत आंदोलन कब और क्यों शुरू हुआ था, ये इसके बारे में अच्छे से पढ़ लोगे पूरे नंबर यहाँ से मिल जाएंगे। ये हर सा क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है ना, ये बहुत ज़्यादा टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं।
अब पांचवा क्वेश्चन ये देखो, गांधी जी की नमक यात्रा का वर्णन कीजिए। नमक सत्याग्रह पे इस पर पूरा टिप्पणी लिखना है। अगर नमक यात्रा देखो डांडी में गए थे गांधी जी ने, किस लिए इसको नमक तोड़ा था, ये इसके बारे में पूरा थोड़ा पढ़ लोगे तो बिल्कुल हल्के से इसे पढ़ने की जरूरत है, रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, बस ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लो। अब देखो पूना पैक्ट पर किसके हस्ताक्षर हुए थे, मतलब किसके सिग्नेचर हुए थे पूना पैक्ट पर, ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया। अब देखो सातवां क्वेश्चन है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड पर सच्चे में टिप्पणी देना है। जलियांवाला बाग हत्याकांड पर सबको पता है किस तरीके से दे सकते हो। अब आठवां क्वेश्चन ये है कि राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय के उदय की तीन टिप्पणी लिखना है। भारतीय राष्ट्रीय के उदय की तीन टिप्पणी लिखनी है। अब देखो नवा क्वेश्चन है कि असहयोग आंदोलन पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखना है। असहयोग आंदोलन, ऊपर देखो ये क्या था, खिलाफत आंदोलन, ये है असहयोग आंदोलन, ये दोनों क्वेश्चन अच्छे से पढ़ लेना। अब देखो ये है दसवां क्वेश्चन, भूमंडलीकरण का, भूमंडलीकरण और वैश्वीकरण से क्या तात्पर्य है, इन दोनों के बारे में लिखना पड़ेगा। वो देखो इसमें अंतर पूछ सकता है या फिर इसका पूरा हेडिंग देके पूरा एक वो टिप्पणी पूछ सकता है, इसमें तात्पर्य पूछा है तात्पर्य दे सकते हो। अब देखो यहाँ पर क्या होता है, उन्नीस सौ उनतीस में महाबंदी का भारत पर क्या प्रभाव पड़ा था, इसके देना है। देखो ग्यारह क्वेश्चन यहाँ पे इतिहास के हो, अगर ये सब इतिहास क्वेश्चन पढ़ ले तो यही क्वेश्चन आने वाला है, इससे घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछता है और कुछ क्वेश्चन नहीं आने वाले हैं। बस देखो ये भूगोल हो गया, इतिहास हो गया, ठीक है ना। अब इसके बाद देख लो ये नागरिक शास्त्र है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन यहाँ से आता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो पहला क्वेश्चन यहाँ पर है कि सत्ता की साझेदारी क्यों आवश्यक है, ये पूछ रहा है क्यों आवश्यक है सत्ता की साझेदारी, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन देख लो कौन सा है, वैध सरकार से क्या तात्पर्य है, मतलब क्या हो, मतलब वैध सरकार किसे कहते हैं, ये पढ़ना पड़ेगा भाई। एक बार देखो वैध सरकार पढ़े बारे में पढ़ लेना, इसके बारे में कोई सा भी क्वेश्चन है वैध सरकार पर तो वही आंसर चिपका के चले आना, बिल्कुल मौज काटने वाले हो पेपर में, ठीक है ना। अब देखो संघवाद में देखो दो तीन तरीके से पूछ सकता है संघवाद, संघवाद क्या होता है, संघवाद किसके द्वारा लाया गया था, सबका आंसर क्या रहेगा, एक ही रहेगा, क्वेश्चन दो तीन के तरीके से पूछ सकता है। इसकी प्रमुख विशेषताएं बतानी है संघवाद की। और देखो क्वेश्चन कौन सा, चौथा वाला, सांप्रदायिकता लोकतंत्र के लिए हानिकारक क्यों है, ये इसका आंसर देना, सांप्रदायिकता क्या होता है, लोकतंत्र के लिए हानिकारक क्यों है। अब पन-, पांचवा क्वेश्चन देख लो, भारत में लोकतंत्र की सफलता का कारण बताना है। भारत में लोकतंत्र कैसे सफल हुआ था इसके बारे में लिखना पड़ेगा, डिटेल में लिख दोगे तो देखो बना के भी लिखोगे ना नंबर पूरे मिल जाएंगे। एग्जाम में आपके पूरे एक एक पढ़ेगा नहीं, बट ऊपर के देखेगा हाँ ये सब सही लिखा तो पूरे नंबर मिल जाएंगे। अब देखो छठा क्वेश्चन, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समवर्ती सूची क्या है, समवर्ती सूची क्या है इसके बारे में पूरा आंसर देना पड़ेगा। और सातवां क्वेश्चन क्या है, गठबंधन सरकार से क्या तात्पर्य है। देखो गठबंधन सरकार सबको पता है, जो दो सरकार आपस में मिलकर सरकार जो लड़ती हैं उसे गठबंधन सरकार कहते हैं। इसको और लंबे चम-, लंबे तरीके से बना कर लिखना पड़ेगा, ठीक है। बना के थोड़ा बहुत पढ़ लो तो आपकी बिल्कुल यहाँ से याद होने वाला है। इसको रटना नहीं है, बस एक दो पढ़ लो, बना के लिख लो क्वेश्चन को। अब देखो आठवां क्वेश्चन ये कि नेपाल में लोकतंत्र की स्थापना कब हुई थी, ठीक है ना, ये बताना, ये भी शॉर्ट क्वेश्चन पूछ सकता है। अब देखो नवा क्वेश्चन यहाँ पर है, भारत में जाति प्रथा का राजनीति पर क्या प्रभाव पड़ा। देखो भारत में जाति का, जाति का राजनीति क्या प्रभाव पड़ा था, इसके ऊपर आंसर देना है। और देखो दसवां क्वेश्चन यहाँ पर है कि लोकतंत्र एक उत्तरदायी एवं वैध शासन व्यवस्था है, स्पष्ट कीजिए। लोकतंत्र के मतलब लोकतंत्र देखो, लोकतंत्र के जो सभी क्वेश्चन है, एक लोकतंत्र, लोकतंत्र के बारे में पढ़ लो और जो भी क्वेश्चन है वही कोई आंसर लिख के चले आना। अब देखो यहाँ पर ये हो गया नागरिक शास्त्र का, ठीक है ना, पंद्रह नंबर क्वेश्चन आता है यहाँ से। अब पंद्रह नंबर क्वेश्चन यहाँ से आता है अर्थशास्त्र से, तो फिर अर्थशास्त्र से पंद्रह नंबर क्वेश्चन आता है। ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन हर साल ही पूछे जाते हैं, ज़्यादातर क्वेश्चन इसी से देखने को मिलता है अर्थशास्त्र से। पूछता है कि औसत अर्थ मतलब औसत आय का अर्थ क्या होता है, ये पूछ सकता है, ठीक है ना। पहला क्वेश्चन देखो औसत आय, ठीक है, इसका आंसर पूछ सकता है। जो आर्थिक विकास किसे कहते हैं, ठीक है, आर्थिक विकास के बारे में लिखना पड़ेगा। और तीसरा क्वेश्चन है कि एक विकसित देश की क्या विशेषताएं हैं। देखो विकसित देश क्या होता है, जो विकसित कर रहा होता है, जो विकासशील नहीं विकसित, दो अलग अलग होते हैं, इसके बारे में विशेषताएं देनी है। और देखो मौसमी बेरोजगारी क्या होती है, जो मौसम में बेरोजगार होते हैं उसको, जैसे कि कुछ साल आपका रोजगार रहता है, कुछ बार नहीं रहता है, साल में पूरे साल रोजगार नहीं रहता, उसको मौसमी बेरोजगारी कहते हैं। मौसमी बेरोजगारी के बारे में लिखना है। और एक और बेरोजगारी के बारे में, बेरोजगारी के बारे में आता है कि प्रच्छन्न बेरोजगारी किसे कहते हैं, इसके बारे में आंसर देना पड़ेगा। और छठा क्वेश्चन है कि वैश्वीकरण से क्या तात्पर्य है। और देखो वैश्वीकरण के बारे में जरूर पढ़ लेना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये हर साल क्वेश्चन इसमें एक आता है, वैश्वीकरण से घुमा घुमा हुआ के पूछ सकता है। और देखो तीसरा सातवां क्वेश्चन यहाँ पर ये कि विदेशी व्यापार से आप क्या समझते हैं। जो विदेशों में व्यापार होता है, जो भारत से विदेश में कर रहे हो तो उसे विदेशी व्यापार कहते हैं। इसको दो तीन तरीके से बना के लिख सकते हो, आराम से नंबर मिलने वाले हैं। बहुत ही इजी तरीके से पूछा जाता है क्वेश्चन। और आठवां क्वेश्चन यह है कि भारत में, भारत में विदेशी व्यापार की तीन विशेषताएं लिखनी है, कोई तीन विशेषताएं लिख सकते हो भारत में व्यापार की। और देखो नवा क्वेश्चन यहाँ पर है कि आर्थिक क्रियाएं किसे कहते हैं, प्रमुख विशेषताएं देनी है, तीन प्रमुख विशेषताएं देनी है, ठीक, ये हो गया। और सबसे लास्ट और इंपॉर्टेंट, सबसे ये भी इंपॉर्टेंट है कि उपभोक्ता किसे कहते हैं। उपभोक्ता किसे कहते हैं, जो तुम सामान खरीदते हो ना तुम ही उपभोक्ता हो गए। देखो उपभोक्ता किसे कहते हैं, उपभोक्ता के अधिकार भी लिखना है, इसकी व्याख्या कीजिए। उपभोक्ता का अधिकार क्या होता है, चुनने का अधिकार, लेने का अधिकार, जांचने का अधिकार, ये सब अधिकार होता है। इसके बारे में अच्छे से ये जरूर आता है, ये हर साल क्वेश्चन ये पूछा जाता है, ये, ये तो क्वेश्चन भैया राम, रामबाण क्वेश्चन है, ये हर साल क्वेश्चन आता है, इसलिए इसको अच्छे से पढ़ लेना, अच्छे से याद कर लेना ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, उपभोक्ता वाला। अब यहाँ से देखो पूरे क्वेश्चन हो गए। देखो और भी क्वेश्चन करा दूंगा, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको सबसे पहले तैयार कर लेना। देखो ना, जैसे राष्ट्रवाद हो गया तो राष्ट्रवाद लिखना पड़ेगा, राष्ट्रवाद होता है क्या, संघवाद क्या होता है, हर चीज़ देखना पड़ेगा। तो फिर ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गए, यही कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं। बहुत ही सिंपल होते हैं, बस लिखने का तरीका आपका बढ़िया होना चाहिए, बना के भी लिखो ना सही चलेगा, बट आप लिखने का तरीका भी हेडिंग में हेडिंग लिखना और उसी के बेस पर रिलेटेड लिखना। मान लो कि राष्ट्रवाद के आगे तो राष्ट्रवाद का ही क्वेश्चन लिखना, उसी के अंदर घुमा फिरा के कैसे भी लिख सकते हो, बस एग्जाम में एक दो ऊपर लाइन देखेगा, हेडिंग देखेगा और पूरे नंबर आपको यहाँ से मिल जाएंगे। चार नंबर का होगा चार नंबर मिलेंगे, पांच नंबर को पांच नंबर पूरे मिलेंगे। तो इसमें एक को नंबर नहीं कटने वाले, पर ये मेन क्वेश्चन जो है ये याद कर लेना। अगर ये याद कर ले तो आपके बोर्ड एग्जाम में आराम से सत्तर से पैंसठ नंबर बन सकते हैं। और देखो जो मैप वाला है वो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूँ मैप को किस तरीके से भरते हैं, वो भी आसान तरीके से। अगर देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बिल्कुल तैयार कर लेना मेरे कहने पर। और देखो, और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, फिर इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर, तो फिर इसी तरह के वीडियो के लिए हमारे boardrankclasses को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।